हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम लोग मुंडा जनजाति के बारे में अध्ययन करेंगे। हम लोग संथाल जनजाति और उरांव जनजाति के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। अब आज हम लोग मुंडा जनजाति से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए आते हैं पहले मुख्य बात, पहले मुख्य बातें जो जो है मुंडा जनजाति से रिलेटेड उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। मुंडा झारखंड की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। तो आप लोगों को सबसे पहले याद रखना है कि मुंडा जो जनजाति है झारखंड की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। ठीक है, जनजातियों की कुल जनसंख्या, जनजातियों की कुल जनसंख्या में इसका इनका जो प्रतिशत है वो है 14.56। ठीक है, इतना हम लोग जान गए। अब हम लोग देखेंगे मुंडा शब्द का क्या अर्थ होता है। मुंडा शब्द का अर्थ होता है विशिष्ट व्यक्ति। मुंडा शब्द का क्या अर्थ होता है? विशिष्ट व्यक्ति। तथा विशिष्ट विशिष्ट का यहाँ पे विशेष व्यक्ति का अर्थ है कि गांव का राजनीतिक प्रमुख। क्या है? विशिष्ट व्यक्ति का मतलब हो गया गांव का राजनीतिक प्रमुख भी होता है, इस सेंस में भी आप लेके चलेंगे। ठीक है, यह जो जनजाति है ना, यह जनजाति कोलेरियन समूह से संबंधित है। कौन से समूह से संबंधित है? कोलेरियन समूह से संबंधित है। ठीक है, और जो मुंडा जनजाति जो है ना, इनका निवास स्थान, ऐसे तो बहुत सारे विद्वान लोग बताए कि निवास स्थान इनका तिब्बत है, अभी भी मतभेद है ना, इनके निवास स्थान के संबंध में विद्वानों में भी मतभेद है। कुछ विद्वानों ने इनका मूल स्थान तिब्बत को माना है। कहाँ माना है? तिब्बत को माना है। आ, जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार आर्यों के आर्यों के कारण ना, आर्यों के दबाव के कारण ये दक्षिण पश्चिम से मध्य प्रदेश होते हुए झारखंड में आए। ठीक है, कहाँ आए? झारखंड में आए। कैसे? तो दक्षिण पश्चिम से मध्य प्रदेश होते हुए झारखंड में आए। वहीं एक विचार और भी है कि यह जनजाति दक्षिण पूर्व, कहाँ से? दक्षिण पूर्व से होकर झारखंड में आई और असुरों को पराजित कर अपनी शासन व्यवस्था स्थापित की। क्या की? असुर ना कोलेरियन समूह से संबंधित है, निवास स्थान तिब्बत है। कुछ विद्वानों ने तिब्बत माना है। आ, ये आर्यों के कारण दक्षिण पश्चिम से होते हुए मध्य प्रदेश होते हुए झारखंड आए और असुरों को पराजित कर यहाँ पे अपनी शासन व्यवस्था बनाई। ठीक है, इतना हम लोग देख चुके हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ना, मुंडा ना, मुंडा जो है स्वयं को क्या बोलते हैं? स्वयं को होड़ो को बोलते हैं। होड़ो को ना, स्वयं को क्या बोलते हैं? होड़ो को बोलते हैं। और अपनी भाषा को क्या, अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं। क्या कहते हैं? अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं। ठीक है, मुंडा जनजाति का संबंध प्रोटो एस्ट्रोलाइड से है ना। किनसे है? कौन से प्रजाति से है? प्रोटो एस्ट्रोलाइड प्रजाति से है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे।
इनका सर्वाधिक संकेंद्रण मतलब इनका ज़्यादा जनसंख्या में किस जिला में रहते हैं? रांची जिला में रहते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे गुमला, सिमडेगा, पश्चिम सिंहभूम तथा सराय केला खरसावां में भी इनका ज़्यादा जनसंख्या में निवास करते हैं, मतलब ये जनजाति ज़्यादा जनसंख्या में निवास करते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यह जनजाति झारखंड में ही पाई जाती है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, यह जनजाति झारखंड में ही पाई जाती है, ठीक है। हालांकि अब दूसरे दूसरे जगहों पे भी वर्तमान समय में रह रहे हैं ना, संचार साधन के विकास के कारण अब तो दूसरी जगह भी रहने लगे हैं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे मुंडाओं, मुंडाओं जो है ना, मुंडाओं द्वारा निर्मित जो भूमि होता है ना, उस भूमि का क्या क्या नाम है? खुटकट्टी भूमि बोला जाता है। जो मुंडाओं द्वारा भूमि तैयार किया जाता है ना, उसको क्या बोलते हैं? खुटकट्टी भूमि, ठीक है। इनकी प्रशासनिक व्यवस्था में ना खुट का क्या अर्थ होता है? खुट का अर्थ होता है परिवार, परिवार से है, ठीक है। तो इतना हम लोग देख लिए। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, ठीक है। अब समाज और संस्कृति के बारे में ना, मुंडाओं का समाज जो कैसा था और संस्कृति कैसा था उसके बारे में देखेंगे। तो मुंडा, मुंडा को क्या बोला जाता है? कोल भी कहा जाता है, याद रखिएगा ना, कोल भी कहा जाता है, मुंडा को कोल भी कहा जाता है। और मुंडाओं का जो युवा गृह है ना, उसको किस नाम से जाना जाता है? गीति ओड़ा, गीति ओड़ा। युवा गृह जो है मुंडा समाज में ना, युवा गृह को जहाँ जो प्रशिक्षण केंद्र होता है एक प्रकार का ना, उसको क्या बोला जाता है? गीति ओड़ा बोला जाता है, ठीक है। और हम लोग अभी इससे पहले देखे थे उरांव जनजाति में ना, युवा गृह को क्या बोलते थे? उरांव जनजाति में युवा गृह को बोलते थे धुम धुमकुड़िया, ठीक है। क्या बोला जाता था? धुमकुड़िया बोला जाता था। यहाँ पे गीति ओड़ा है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं हम लोग विवाह को क्या बोलते हैं। विवाह को क्या बोला जाता है? अरंडी बोला जाता है, ठीक है, अरंडी। विवाह को ना अरंडी बोला जाता है। और विधवा जो विवाह होता है ना, विधवा जो विवाह होता है, ठीक है, विधवा विवाह को ना सगाई बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सगाई, ठीक है। अब नेक्स्ट ये इसमें क्या है कि वधु जो मूल्य होता है ना, वधु मूल्य, उसको क्या बोलते हैं? गोनोंग टाका, ठीक है। वधु मूल्य को गनोंग टाका बोला जाता है ना। और उसका एक और नाम है कुरी ना, कुरी गोनोग, ठीक है, कुरी गोनोग भी नाम है। ग्राम प्रधान को किस नाम से जानते हैं? तो ग्राम प्रधान को मुंडा के ही नाम से जानते हैं। नाम ही है मुंडा जनजाति और मुंडा ग्राम प्रधान को ही बोलते हैं। ग्राम पंचायत प्रधान को क्या बोलते हैं? हातू मुंडा, याद रखिएगा ना, क्या बोलते हैं? हातू मुंडा।
जो पंचायत प्रधान होते हैं हाथू मुंडा कहलाते हैं। कई गांवों से मिलकर बनी पंचायत, मतलब बहुत सारे गांवों को मिलाकर जो पंचायत बनता है ना, उसे क्या बोलते हैं? परहा बोलते हैं, परहा, ठीक है। पंचायत स्थल ना, पंचायत स्थल का नाम है अखाड़ा, अखड़ा या अखाड़ा भी बोल सकते हैं ना, अखड़ा बोलते हैं, ठीक है। परहा पंचायत का जो प्रधान होता है, पढ़ा पंचायत, पढ़ा पंचायत का जो प्रधान होता है, पढ़ा पंचायत कैसे बनेगा? बहुत सारे गांव से मिलकर बनेगा। और पढ़ा पंचायत का जो प्रधान है उसको मानकी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मानकी, ठीक है। कुल वंश, कुल वंश को क्या बोला जाता है? मुंडा जनजाति में कुल वंश को खुट बोला जाता है, ठीक है, खुट बोला जाता है। और जो मुंडा जनजाति तमाड़ क्षेत्र में रहते हैं उसे ना तमाड़िया मुंडा के नाम से भी जानते हैं या पातर मुंडा के भी नाम से जाना जाता है। कौन? जो तमाड़ क्षेत्र में जो मुंडा जनजाति निवास करते हैं ना, उसे तमाड़िया मुंडा या पातर मुंडा कहा जाता है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। सर्वाधिक सर्वाधिक प्रचलित विवाह ना, मुंडा जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह आयोजित विवाह है। कौन सा विवाह है? आयोजित विवाह है, ठीक है। विवाह के और भी प्रकार हैं, चलिए हम लोग देख लेते हैं। राजी खुशी विवाह, राजी खुशी विवाह में क्या होता है? राजी खुशी विवाह में वर वधू की इच्छा के अनुसार ही शादी होती है, तो ये तो बहुत अच्छा है ना, इसीलिए नाम ही है इसका राजी खुशी विवाह, ठीक है। नेक्स्ट विवाह का टाइप कौन सा है? हरण विवाह। हरण विवाह, जैसा कि नाम है यहाँ पे हरण विवाह, पसंद की लड़की का, जो लड़की पसंद आती है उसी लड़की का हरण करके ये विवाह संपन्न किया जाता है, ठीक है। सेवा विवाह, अब यहाँ पे हम लोग सेवा विवाह में देखेंगे तो सेवा विवाह और भी जनजाति जितने भी है ना, जैसे तुम आपका संथाल हो गया, उरांव हो गया, सेवा विवाह उन जनजाति में भी प्रचलित है। सेवा विवाह में क्या होता है? ससुर के घर सेवा द्वारा वधु मूल्य चुकाना होता है। मतलब आप अपने ससुर घर जाइएगा ना, सेवा कीजिएगा और वधु के मूल्य को चुकाना पड़ेगा आप शादी की हैं उसके एवज में, ठीक है। अब हट विवाह क्या होता है? नाम ही है हट विवाह। हट विवाह में क्या होता है कि वधु जो है ना, वधु द्वारा मतलब कि लड़की द्वारा होने, मतलब लड़की द्वारा मतलब विवाह होने तक, जब तक लड़की का विवाह <clears throat> नहीं संपन्न होता है, जब तक उस लड़की का विवाह संपन्न नहीं होता है, वर के घर बलात् प्रवेश करके रहती है, मतलब बलपूर्वक वो वहाँ पे जाती है। सबसे पहले सबसे पहले लड़का के घर ही चली जाती है और वहीं से उसका शादी संपन्न होता है। तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? हट विवाह बोलेंगे। यदि स्त्री तलाक देती है, ठीक है, यदि उरांव जनजाति में, यदि उरांव जनजाति में उरांव जाति में अगर कोई स्त्री तलाक देती है, कोई स्त्री का बात चल रहा है यहाँ पे, तो कोई स्त्री अगर तलाक देती है तो उसे वधु मूल्य, वधु मूल्य क्या नाम क्या था, गुनोक टाका, गुनोक टाका वधु मूल्य जो वर पक्ष से दिया जाता है लौटाना पड़ता है, ठीक है। और तलाक को, तलाक को मुंडा जनजाति में क्या नाम, किस नाम से बोला पुकारते हैं? तलाक को, तलाक बोलने के लिए किस टर्म को यूज करते हैं? साकमचारी, ठीक है। तलाक मीन्स होता है चाक, साकमचारी। तथा गोत्र, अब यहाँ पे देखेंगे ना जो मुंडा जनजाति का जितना कितना गोत्र है, तो 340 गोत्र माना गया है, लेकिन किसके अनुसार? रिजले के अनुसार। 340 जो गोत्र माना गया है कि मुंडा जनजाति में 340 गोत्र है, तो किसके अनुसार है? रिजले के अनुसार, ठीक है। और गोत्र को इस जनजाति में भी किली के नाम से जाना जाता है। और इनका परिवार एकल होता है, एकल परिवार होता है, मतलब कि यूनिट फैमिली बोल सकते हैं, मतलब कि यहाँ पे ज्वाइंट फैमिली नहीं होते हैं। तथा और इनका जो वंश होता है ना, पितृवंशीय होता है, मातृ नहीं होता है, पितृ, पिता के वंशज कहलाते हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? सोमा सिंह। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से, सोमा सिंह मुंडा ने मुंडाओं को थर्टीन उपशाखाओं में विभाजित किया है। कौन विभाजित किया है? सोमा सिंह मुंडा। सोमा सिंह मुंडा मुंडा जनजाति को थर्टीन उपशाखाओं में विभाजित किया है, जिसमें जिसमें माहली मुंडा, माहली मुंडा और कपाट मुंडा सर्वप्रमुख है। तो हम लोग क्या देखें कि सोमा सिंह मुंडा ने मुंडा जनजाति को थर्टीन उपशाखाओं में विभाजित किया है, जिसमें माहली मुंडा तथा कंपाट मुंडा सर्वप्रमुख है, ठीक है। प्रमुख भाषा इनका हम लोग अगर देखते हैं ना, प्रमुख भाषा क्या होता है? मंडारी, ठीक है। मुंडा है तो मुंडारी, मंडारी नहीं होगा, मुंडारी होगा, यहाँ पे मुंडारी होना चाहिए। और ये कौन सा भाषा समूह का भाषा है? तो कौन सा है? एस्ट्रो एशियाटिक होगा, ठीक है। एस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत मुंडारी भाषा आता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे, सोसोबोंगा। कौन है यहाँ पे? सोसोबोंगा। सोसोबोंगा एक प्रकार का बैलेट है ना, मुंडा जनजाति का प्रसिद्ध लोक कथा है। क्या है? मुंडा जनजाति का प्रसिद्ध लोक कथा है, जो इनकी परंपरा एवं विकास क्रम पर प्रकाश डालता है। तो ये सोसो बोंगा क्या है? एक बैलेट है, एक लोक कथा है, जो मुंडा जनजाति के प्रसिद्ध लोक कथा है ना, जो इनकी परंपरा और विकास क्रम पर प्रकाश डालता है।
अब यहाँ पे देखेंगे इनका प्रमुख पर्व कौन कौन सा है। प्रमुख पर्व कौन कौन सा है? सरहुल है, कर्मा है, सोहराई है, ठीक है। सोहराई मतलब पशु पूजा होता है, ठीक है, सोहराई में पशु की पूजा किया जाता है ना। बा पर्व है, बुरु, ठीक है, बुरु पर्व ना दिसंबर माह में मनाया जाता है, याद रखिएगा बुरु जो पर्व है दिसंबर माह में मनाया जाता है। माघ पर्व, देखिए इनका नाम ही है माघे, माघे पर्व मतलब माघ में होगा। फागु पर्व यानी फागु में होगा, ठीक है। जतरा, ये सब इनका ना प्रमुख त्योहार है। और भी है, इस जनजाति में पुरुष द्वारा धारण किए जाने वाले वस्त्र को ना बटोई कहा जाता है, बटोई या केरिया। क्या कहा जाता है? बटोई या केरिया कहा जाता है, ठीक है, बटोई या केरिया कहा जाता है, याद रखिएगा। पुरुष के द्वारा, पुरुष के द्वारा जो वस्त्र धारण किया जाता है उसे क्या बोलते हैं? बटोई या करिया बोलते हैं, ठीक है। और महिलाओं के द्वारा जो वस्त्र पहना, पहना जाता है, जो धारण किया जाता है, उसे बोल क्या बोलते हैं? पारेया, ठीक है, पारेया, तो पारेया बोलते हैं। और हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि मुंडा जनजाति, ठीक है, मुंडा जनजाति परंपरागत रूप से एक जगह से दूसरी जगह पर प्रवास करती है। आर्यों के आक्रमण के बाद यह जनजाति, यह जनजाति आजिमगढ़, जिसको आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में है, बस गई है ना। यह जनजाति कहाँ बस गई है? आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में बस गई है। और बहुत समय पहले मुंडा जनजाति का प्रवास कालांजर, कालांजर, गढ़चित्र, गढ़ नगरवाल, गढ़ धारवाल, गढ़ पाली, गढ़ पिपरा, मांडर, पहर, बिजनागढ़, हरदानागढ़, लखनौगढ़, नंदनगढ़, बेतिया बिहार, रिजगढ़, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये रिजगढ़, रिजगढ़, राजगीर बिहार ना, रोहिदासगढ़ में होता रहा है। रोहिदासगढ़, रोहिदासगढ़ से यह जनजाति दक्षिण की तरफ प्रवासित हुई और ठीक है, कहाँ हुई? पश्चिम की तरफ परिवासित नहीं, दक्षिण की तरफ, दक्षिण की तरफ प्रवासित हुई। और ओमेडंडा, ओमेडंडा यहाँ ध्यान दीजिएगा, ओमेडंडा लिखा हुआ है, ठीक है, मतलब ओमेडंडा एक आ, मतलब कहाँ है ये? झारखंड में ये है ना, ओमेडंडा बुरमू, ठीक है, झारखंड में आकर बस गई। तो इस तरह से ये जनजाति यहाँ झारखंड में बसी, ठीक है। और ये जनजाति कृषि और पशुपालन पर आधारित है कह सकते हैं, ठीक है। यह जो जनजाति है कृषि और पशुपालन पे आधारित है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसमें जो मुंडा जनजाति के लोग सभी अनुष्ठानों में हड़िया एवं रान का प्रयोग करते हैं। ये ध्यान देने वाली बात है कि जो उरांव जनजाति है ना, सभी सभी अनुष्ठानों में हड़िया और रान का प्रयोग करते हैं, ठीक है। यहाँ पे तीन प्रकार की भूमि बताया गया है ना मुंडा जनजाति में। एक होता है पंकु, क्या होता है? पंकु, हमेशा उपज देने वाली है ये। ये कैसी भूमि है? हमेशा उपज देती है ये, ठीक है, उपज देने वाली भूमि है। और सेकंड पे क्या है? नगरा है, ये औसत औसत उपज देने वाली भूमि है। और थर्ड में कौन सा आता है? खिरस्की। कौन सा है? खिरस्की है, ठीक ना, खिरस्की है, खिरस्की, खिरसी बोल सकते हैं ना, खीरसी, खिरसी। ये बालू युक्त भूमि होती है, ठीक है, ये बालू युक्त भूमि होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे धार्मिक व्यवस्था। अब जान जाते हैं ना मुंडाओं के धार्मिक व्यवस्था कैसा है ये देख लेते हैं। तो सर्वप्रमुख देवता का क्या नाम है? सिंह बोंगा। सर्वप्रमुख जो देवता है ना सिंह बोंगा है। सिंह बोंगा सूर्य का ही प्रतिरूप है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे हाथू बोंगा। हाथू बोंगा ग्राम देवता को बोलते हैं। कौन सा देवता को बोलते हैं? ग्राम देवता को हाथू बोंगा बोलते हैं। और देखो देसाउली ना, देसाउली जो है गांव के सबसे बड़ी देवी को बोलते हैं देसाउली, गांव की सबसे बड़ी देवी को देसाउली बोलते हैं, ठीक है। खुट हंकार या ओंडा बोगा बोंगा, ठीक है, खुट हंकार या ओड़ा, ओड़ा कह सकते हैं, ओड़ा ना, ओड़ा बोंगा कुल देवता को बोलते हैं, ठीक है। इकिर बोंगा जल देवता को बोलते हैं, इकिर, इकिर जो बोंगा है ना जल देवता को बोलते हैं। अब बुरु बोंगा, बुरु जहां भी आएगा पहाड़ से रिलेटेड है ना, ठीक है, तो बुरु बोंगा पहाड़ देवता को बोलते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं इनका जो पूजा स्थल है उसको, उसका क्या नाम है? पूजा स्थल का नाम है सरना, ठीक है। पूजा स्थल का क्या, क्या नाम होता है? सरना। धार्मिक प्रधान कौन होते हैं? तो धार्मिक प्रधान पाहन होते हैं। और पाहन का सहायक कौन होता है? पुजार या पनभरा होता है। कौन होता है? पुजार या पनभरा होता है, ठीक है, पुजार या पनभरा, ठीक है। ग्रामीण पुजारी, ग्रामीण इस जनजाति में ग्रामीण पुजारी को डेहरी कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? डेहरी। और जो झाड़ फूक करते हैं ना, झाड़ फूक करने वालों को क्या बोलते हैं? देवड़ा बोलते हैं, याद रखिएगा, देवड़ा बोलते हैं। इस मुंडा जनजाति में ना शवों को जलाने और दफनाने दोनों की जो प्रथाएं हैं विद्यमान है यहाँ, लेकिन दफनाने की जो प्रथा है ना, अधिक लोकप्रिय है। कह सकते हैं कि ज़्यादातर ही लोग, ज़्यादातर लोग दफनाते ही है। और इनका जहाँ पूर्वजों की अस्थियाँ दबी होती है उस जगह को क्या बोलते हैं? शासन बोलते हैं। उस जगह को क्या बोलते हैं? शासन बोलते हैं, ठीक है। और जहाँ पे शासन, शासन में जहाँ के पूर्वजों की स्मृति के लिए जहाँ एक पत्थर का शिलखंड रखा जाता है, उस शिलखंड का भी नाम होता है। उस शिलखंड का नाम क्या होता है? शासन दरी। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे ना। चलिए तो एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर हम लोग करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? मुंडा जनजाति की परंपरा, मुंडा जनजाति की परंपरा एवं विकास क्रम पर प्रकाश डालने वाली लोककथा है। कौन है लोककथा? किरिंग बोंगा, सोसो बोंगा, हातू हातू बोंगा, देसावली बोंगा। तो राइट आंसर होगा सोसो बोंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्थान जहां मुंडा जनजाति के पूर्वजों की हड्डियां दबी होती है क्या कहलाता है? तो जहां मुंडा जनजाति के पूर्वजों की हड्डियां दबी होती है ना, उसे शासन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? शासन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मुंडा शब्द का अर्थ क्या है? मुंडा शब्द का अर्थ है महान व्यक्ति या ताकतवर व्यक्ति या धनी व्यक्ति या विशिष्ट व्यक्ति। तो आंसर हो जाएगा हमारा विशिष्ट व्यक्ति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा शब्द का विशिष्ट अर्थ क्या है? मुंडा शब्द का विशिष्ट अर्थ क्या है? ऑप्शन, चार ऑप्शन हमारे पास है। गांव का सर्वाधिक धनी व्यक्ति, गांव का राजनीतिक प्रमुख, गांव का धार्मिक प्रमुख, गांव का सबसे महान व्यक्ति। तो हमारा जो सही राइट आंसर होगा वो होगा गांव का राजनीतिक प्रमुख। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंडा जनजाति का संबंध इनमें से किस समूह से है? मुंडा जनजाति का समूह इनमें से किस समूह से है? कोलेरियन समूह, ऑस्ट्रिक समूह, द्रवियन द्रविड़ समूह, इनमें से कोई नहीं। तो कोलेरियन समूह राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस जनजाति द्वारा स्वयं को होड़ोको कहा जाता है? तो ऑप्शन हमारा चार्ट है ना, उरांव, मुंडा, चिरबडाइक, बथुडी। तो राइट आंसर होगा मुंडा। निम्न में से कौन से जनजाति अपनी भाषा को होड़ो जगर बोलते हैं? अपनी भाषा को होड़ो जगर कौन बोलते हैं? आ, मुंडा ही बोलते हैं, ठीक है। झारखंड के किस जिले में मुंडा जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण है? तो सर्वाधिक संकेंद्रण कहाँ है? पलामू में है या फिर रांची में है या पश्चिम सिंहभूम, कोडरमा। तो हमारा राइट आंसर होगा रांची। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। मुंडाओं द्वारा निर्मित भूमि को निम्न में से क्या कहा जाता है? मुंडाओं द्वारा निर्मित भूमि को निम्न में से क्या कहा जाता है? चौरस भूमि, पाट भूमि, परती भूमि या खुटकटी भूमि। तो हमारा राइट आंसर होगा खुटकटी भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुंडा जनजाति की प्रशासनिक व्यवस्था में खूट का क्या तात्पर्य है? तो चार ऑप्शन है, खेत का एक हिस्सा, परिवार, परिवार का मुखिया, किराए पर लगी हुई भूमि। तो हमारा राइट आंसर होगा परिवार। खुटकटी का मतलब क्या हुआ? खूट का मतलब क्या हुआ? परिवार, ठीक है।
ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, मुंडा जनजाति के संबंध में निम्न से कौन सा कथन असत्य है? असत्य हम लोग को ढूंढना है। फर्स्ट ऑप्शन है मुंडा जनजाति में सगोत्री विवाह वर्जित है, ये सही है। मुंडा जनजाति में आयोजित विवाह सर्वाधिक प्रचलित है, ये भी सही है। सी ऑप्शन में मुंडा जनजाति अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं, ये भी सही है। फोर्थ ऑप्शन डी सभी कथन सत्य है, हमारा सही हो जाएगा, सभी कथन सत्य है, कोई असत्य नहीं है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। मुंडा जनजाति में सामाजिक व्यवस्था से संबंधित नामकरण का मिलान कीजिए। तो हम लोग यहाँ पे नामकरण से संबंधित मिलान करेंगे। तो यहाँ पे युवा गृह, युवा गृह को क्या बोला जाता है? तो युवा गृह को गीति ओड़ा कहा जाता है, ठीक है, युवा गृह को गीति ओड़ा कहा जाता है। विवाह को अरंडी कहा जाता है। विधवा विवाह को सगाई कहा जाता है। वधु मूल्य को गोनोंग टका कहा जाता है। तो हमारा यहाँ पे राइट आंसर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्टीन नंबर, फोर्टीन पे अब आते हैं हम लोग। मुंडा जनजाति में, मुंडा जनजाति में सामाजिक व्यवस्था से संबंधित नामकरण का मिलान करेंगे हम लोग। ग्राम प्रधान को क्या बोला जाता है? ग्राम प्रधान को क्या बोला जाता है? तो ग्राम प्रधान को हातू मुंडा कहा जाता है, ठीक है। ग्राम पंचायत को हातू कहा जाता है। ग्राम पंचायत, पंचायत का जो प्रधान होते हैं ना, तो क्या बोलेंगे उनको? ग्राम पंचायत के प्रधान को क्या बोला जाता है? देखिए ग का कौन सा होगा? तो ग का होगा नहीं, ये तो रॉन्ग हो गया लगता है ना। यहाँ पे हाथू मुंडा ग्राम पंचायत को बोलेंगे, ग्राम पंचायत के प्रधान को हाथू मुंडा बोलेंगे, ग्राम पंचायत को हाथू बोलेंगे, और ग्राम प्रधान का जो हेड होता है उसको मुंडा बोलते हैं ना। ग्राम प्रधान का जो हेड होता है उनको मुंडा बोला जाता है। तो ये फिर से हम लोग देख लेते हैं, ग्राम प्रधान को क्या बोला जाता है? ग्राम प्रधान को मुंडा बोला जाता है। ग्राम पंचायत को हातू बोला जाता है। ग्राम पंचायत प्रधान को ना हातू मुंडा, और पारा पंचायत प्रधान को मानकी। यानी कि हमारा आंसर कौन सही है? डी ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। मुंडा जनजाति में कई गांवों से मिलकर बनी पंचायत को क्या कहा जाता है? बहुत सारे जो गांव मिलाकर बना जाता है ना, उसको क्या बोला जाता है? ऑप्शन हमारा ये है अखड़ा, खूंट, परहा, पंचा। तो हमारा आंसर कौन सा सही होगा? परहा सही हो जाएगा ना। बहुत सारे पंचायत को मिलाकर जो बहुत सारे गांवों को मिलाकर जो बनी हुई पंचायत को क्या बोलते हैं? परहा बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्सटी नंबर, मुंडा जनजाति में पंचायत स्थल को क्या कहा जाता है? मुंडा जनजाति में पंचायत स्थल को क्या कहा जाता है? तो फोर ऑप्शन है अखड़ा, पढ़ा, खूंट, पंचा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अखड़ा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। मुंडा जनजाति में तलाक को निम्न से किस नाम से जाना जाता है? तो तलाक को गोनोंग कहा जाता है। ऑप्शन ए हमारा गोनोंग, गोनोंग टका है, बी में कुरी गोनोंग है, सी में किली है और डी में सकमचारी है। तो सकमचारी ही हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, एटी नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ठीक है, मुंडा जनजाति के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। तो इस जनजाति में यदि फर्स्ट कथन है, इस जनजाति में यदि स्त्री तलाक देती है तो उसे वधु मूल्य लौटाना पड़ता है, ये सही है। अधिकांश मुंडा परिवार में एकल परिवार की व्यवस्था होती है, ये भी सही है। मुंडा परिवार मातृ सत्तात्मक होता है, ये हमारा रॉन्ग है। तो हमारा ए और मतलब वन और टू जो कथन है वो सत्य है। तो वन और टू किस में है? सी ऑप्शन में है, तो यानी सी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। ठीक है, नाइनटीन नंबर में हम देखते हैं, मुंडा जनजाति की प्रसिद्ध लोक कथा जो इनकी परंपरा एवं विकास क्रम पर प्रकाश डालता है का नाम क्या है? तो हम लोग ये डिस्कस किए थे अभी ना, जब डिस्क्रिप जो डिस्क्रिप्टिव हम लोग पढ़ रहे थे, तो सोसो बोंगा नाम है, या हनरी बोंगा नाम है, या सोसो सिंह बोंगा नाम है, या शासन बोंगा नाम है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा राइट आंसर सोसो बोंगा होगा। ठीक है, क्या होगा? सोसो बोंगा होगा। चलिए, बट बटोई क्या है? बटोई क्या है? तो बटोई मुंडा जनजाति में पुरुषों द्वारा धारण किया जाने वाला वस्त्र वाला एक वस्त्र है, या मुंडा जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला एक पर्व है, या मुंडा जनजाति का एक नृत्य है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन ए सही होगा, मुंडा जनजाति में पुरुषों द्वारा धारण किया जाने वाला एक वस्त्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पारिया क्या है? तो पारिया हम लोग ध्यान से देखते हैं ना, मुंडा जनजाति में पुरुषों द्वारा धारण किया जाने वाला एक वस्त्र है। ऑप्शन बी मुंडा जनजाति में विवाह के समय अवसर पर गाया जाने वाला गीत है, या मुंडा जनजाति में महिलाओं द्वारा धारण किया जाने वाला एक वस्त्र है। तो हमारा सही ऑप्शन सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। मुंडा जनजाति के संबंध में निम्न से कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है ये हम लोग देखेंगे। तो मुंडा जनजाति द्वारा सभी अनुष्ठानों में हड़िया का प्रयोग किया जाता है, ये तो सही है। मुंडा जनजाति का प्रमुख आर्थिक क्रियाकलाप कृषि और पशुपालन, ये भी सही है। मुंडा जनजाति द्वारा पशु पूजा हेतु आयोजित आयोजित त्यौहार को लोहराई कहा जाता है, नहीं सोहराई कहा जाता है, ये मिसप्रिंट है लेकिन ये भी सही होगा। तो हमारा डी ऑप्शन लिखा हुआ है, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। ठीक है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और हम लोग ट्वेंटी थ्री नंबर पे आते हैं। आर्थिक उपयोगिता के आधार पर मुंडा जनजाति द्वारा भूमि को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। यहाँ पे मिलान करना है आपको। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो जो पंकु भूमि है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? पंकु भूमि। तो पंकु भूमि को क्या बोला जाता है? पंकु भूमि को हमेशा उपजाऊ देने वाली भूमि कहा जाता है। ठीक है, पंकु भूमि को हमेशा उपजाऊ देने वाली भूमि कहा जाता है। और खिरसी जो भूमि होती है ना, खिरसी भूमि को क्या बोला जाता है? जो खिरसी भूमि है वो हमारा खिरसी भूमि बालू युक्त भूमि, ठीक है। खिरसी भूमि को हम लोग क्या बोलेंगे? बालू युक्त भूमि बोलेंगे ना, खिरसी भूमि को बालू युक्त भूमि बोलेंगे। और नगरा जो है, इसमें फिर से हम लोग मिलान करते हैं ना, ये हो गया हमारा क का टू ऑप्शन हो जाएगा, हमेशा उपज देने वाली खिरसी जो भूमि है बालू युक्त भूमि है, और नगरा औसत औसत उपज देने वाली भूमि है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारा आंसर कौन, ये इसमें ऑप्शन कौन हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का बी हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी फोर देखते हैं। मुंडा जनजाति के प्रमुख देवता को क्या कहते हैं? तो प्रमुख देवता को, मुंडा जनजाति के प्रमुख देवता को क्या कहा जाता है? सिंह बोंगा कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मुंडा जनजाति के निम्न देवताओं के संबंध में उचित मिलान करें, उचित मिलान करना है आपको, ठीक है। तो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। फर्स्ट हातू बोंगा, तो हातू बोंगा जो लिखा हुआ है ना वो क्या है? ग्राम देवता, क्योंकि हातू में तो ग्राम ही होता है। देसावली क्या है? देसावली गांव की प्रमुख देवी को बोला जाता है। ओड़ा बोंगा, ओड़ा बोंगा कुल देवता को बोला जाता है, और एकरी बोंगा जल देवता को बोला जाता है। तो हमारा ए ऑप्शन सही हुआ, ठीक है। ट्वेंटी सेवन सिक्स देखते हैं। मुंडा जनजाति में पहाड़ देवता को क्या कहा जाता है? तो पहाड़ देवता को बुरु बोंगा कहा जाता है, हम लोग पहले भी देख चुके हैं, ठीक है। चलिए ट्वेंटी सेवन और ये लास्ट है ना। मुंडा जनजाति में पूर्वजों की स्मृति में किसी स्थान, किस स्थान पर रखे नहीं, किसी स्थान पर रखे गए शिलाखंड को क्या कहते हैं? शिलाखंड को क्या बोला जाता है? हड़गड़ी बोला जाता है। हम लोग देखे थे हलगड़ी बोला जाता है, देवड़ा डेहरी, ये सब ऑप्शन रॉन्ग है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।